Hi everyone, welcome back to health club India. उम्मीद करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आजकल सभी लोग अपनी तोंद से बहुत परेशान हैं कि उनकी तोंद दिन ब दिन निकलती जा रही है और नीचे की तरफ लटकती जा रही है। इस समस्या से बहुत से लोग परेशान हैं और वो जिम जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, डाइटिंग करते हैं, फिर भी उनको कोई फ़ायदा नहीं पहुंचता है। उनकी तोंद दिन ब दिन बाहर आती जाती है और लटकती जाती है। इस समस्या से आजकल बहुत से लोग परेशान हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हमारी तोंद बाहर क्यों आती है। उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि हमारा मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं रहता है। जो खाना हमारा दो घंटे में पचना चाहिए वो चार घंटा लगता है, छः घंटा लगता है और दूसरा खाना हम तब तक खा लेते हैं और वही खाना हमारा फैट के रूप में तब्दील होके हमारी तोंद के ज़रिए बाहर आ जाता है और हमारी तोंद निकल आती है और नीचे की तरफ लटक जाती है। इस समस्या से बहुत से लोग परेशान हैं। उनको कोई कपड़ा भी फिट नहीं आता है, उनकी तोंद बाहर निकली रहती है और उनका कॉन्फिडेंस भी काफ़ी कम हो जाता है। तो आज मैं आपको एक घरेलू नुस्खा बताऊंगा जिससे कि आप अपनी बढ़ती हुई तोंद को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप इसे दो तीन महीना अप्लाई करेंगे तो आपको फ़र्क देखने को ज़रूर मिलेगा और आपकी बढ़ती हुई तोंद काफ़ी कम होगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, आपको करना ये है कि आप पाँच नींबू ले लीजिए और एक से डेढ़ चम्मच राई ले लीजिए और उसमें आधा चम्मच काला नमक मिला दीजिए। आप तीनों को अच्छे से मिला लें और उसको मिक्सी में पीस लें। थोड़ा सा उसमें पानी डाल दें, थोड़ा सा पेस्ट टाइप का तैयार हो जाए वो। और आप इसको बहुत ज़्यादा ना बनाएं, आप सिर्फ एक हफ्ते के लिए इसको बनाएं। एक हफ्ता आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। और जैसा कि अब गर्मियाँ शुरू हो गई तो इसे फ्रिज में ही रखें, बाहर ना रखें। बाहर रखने से ये ख़राब भी हो सकता है। और अब आपको इसको अप्लाई कैसे करना है, खाना कैसे है, तो आप सुबह जब उठें आप तो ब्रश वगैरह कुछ ना करें, आप एक गिलास पानी ले लें और उसमें एक चम्मच ये पेस्ट मिला लें। बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद आप इसको पी सकते हैं। अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो आप इसमें एक चम्मच शहद भी मिला सकते हैं। आप इसमें एक चम्मच शहद मिला लें और, और शहद मिलाकर आप पिएँ तो ये आपको टेस्टी भी लगेगा। अगर आप कुछ दिन ऐसा करते हैं तो आपकी तोंद काफ़ी कम हो जाएगी और आपको काफ़ी फ़ायदा पहुंचेगा। आप चाहें तो इसे साल के बारह महीने यूज़ कर सकते हैं, या ये कह सकते हैं आप इसको तब तक यूज़ कर सकते हैं जब तक आप मनचाहा रिजल्ट ना पा जाएं। लेकिन दोस्तों, एक बात का ध्यान रहे कि अगर आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है या आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है तो आप शहद का यूज़ ना करें। अगर आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो आप नमक की मात्रा कम से कम रखें। आप मेरे इस नुस्खे को आजमाएं और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें।